अगर आपके 500, 200 या 1000 रुपे गुम हो जाए, तो आपको कैसा लगेगा? अच्छा जरह बताईए, अगर आपके 100 रुपे खो जाए, तो कैसा लगेगा? दुख तो होता है, खर्च होने का भली नहीं होता, पर खो जाने का तो होता है. यह बात तो बिल्कुल सही है, अच्छा आप बताईए, अगर 2000 रुपे आपके गुम हो जाए तो? 2000 रुपे गुम हो जाए, या बहुत दुख होगा, मैं शायद 2 दिन तक सो भी ना पाऊँ. लेकिन मैडम, अगर आपके 5000 रुपे गुम हो जाए तो? यार 5000 रुपे तो बहुत बड़ी अमाउंट है, मतला मेरी तो 500 रुपे खो जाना है तो में तो नीदी आएगी रात बर. यह बात तो सही है, मेरे विगर 10 रुपे भी खो जाए ना तो मैंको बहुत गुस्ता आएगा. अब देखिए यहाँ पर 102,005,000 खो जाने पर नीम दुड़ने की बात हो रही है, लेकिन मैं आपको जिस आदमी के बारे में बता रहा हूँ, उसने 1,26,731 करोड रुपे एक रात में खो दिये हैं. इनका नाम है Sam Bankman Fright, जो की Crypto Exchange FTX के मालिक हैं. यह दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी Crypto Exchanges में से एक थी, जी हाँ थी, Sam की Net Worth 15.5 अरब डॉलर से गिर गई है, यानि एक दिन में उनकी Net Worth में 94 फीजदी की कमी आई है. Bloomberg के Billinear List में उनका नाम अब हट चुका है और अब तक की किसी अरब पती की Net Worth में एक बार में इतनी बड़ी गिरावट नहीं आई है. अब FTX दिवालिया होने की कगार पर है और उन्होंने CEO पद से भी स्तीफा दे दिया है. Sam Bankman Fright को कभी King of Crypto बुलाया गया, कभी उनकी तुलना Warren Buffet से की गई, तो कभी उन्हें Modern Day का JP Morgan भी बताया गया. उन्होंने ट्वीट कर माफी मांगी और कहा कि मुझे वास्तव में खेद है कि हम ऐसी स्तिथी में पहुँच गये हैं. उमीद है कि चीज़े ठीक होंगी, उमीद है कि ये ग्राहकों के लिए बहतर होगा. लंबा ट्वीट किया उन्होंने. Sam California में पले बढ़े, उन्होंने Massachusetts Institute of Technology यानि की MIT से Physics में Graduation किया है. बाद में उन्होंने कई ट्रेडिंग कमपनियों में काम किया, 2017 में क्रिप्टो करंसी की दुनिया में उन्होंने कदम रखा. इसके पहले उन्होंने Wall Street में ब्रोकर का काम भी किया था. अब आप पूछेंगे कि ये सब हुआ कैसे, क्या कारण रहे, फिलहाल इसकी जान चल रही है. एक रिपोर्ट बताती है कि Sam ने अपने निवेशकों और ग्राहकों के पैसों का दुर उपियों किया है. कुछ रिपोर्ट सीधे दावा करती है कि Sam ने FTX की पेरेंट कमपनी Alameda Research को चालाकी से कुछ पैसा ट्रांसफर कर दिया है. FTX ने कहा है कि उन्होंने कमपनी के अकाउंट तक Unauthorized Access Detect किया है. Exactly क्या मामला है? फिलहाल इसकी जाच जारी है. Finway FSC के CEO रचित चावला ने क्विंट हिंदी से कहा है कि आरोप तो यही है कि जब 2017 से क्रिप्टो में बेतहाशा निवेश हो रहा था तो FTX ने अपने ग्राहकों के पैसों का इस्तेमाल कर पैरेलल इन्वेस्मेंट शुरू किया. और क्रिप्टो को रेगुलेट करने वाला कोई नहीं है इसलिए ये काम आसानी से होता रहा. एक समय FTX की वैल्यू 32 बिलियन डॉलर तक भी पहुँच गई थी. अब क्रिप्टो बाजार में गिरावट आ रही है. FTX टोकन का हाल तो आप देखी रहे हैं जो पिछले साल तक 50 डॉलर के आसपास था वो अब 1 डॉलर के आसपास ट्रेट कर रहा है. ग्राफ बता रहा है. बिटकोईन 16,000 डॉलर के आसपास है. एथेरियम 1800 डॉलर के आसपास बना हुआ है. ऐसे में कुछ एक्सपर्ट का मानन कर सकते है. आनि कि ऐसे क्रिप्टो जो की अपना नाम इस शेत्र में पहले ही बना चुके हैं जैसे की बिटकोईन और डॉच कोईन जैसे छोटे क्रिप्टो से दूर ही रहे. उन्होंने ये भी कहा कि SIP की तरह आप यहां थोड़ा-थोड़ा निवेश करने से भी कुछ खा से अच्छा लॉंग टर्म निवेशक बनिये तो एक तरह से जिसे बविश्य की करेंसी माना जाता रहा है आज उस पर बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं अब इस हफते बिजनेस और कारोबार की दुनिया से आई आपके काम की कुछ खास बाते जान लेते हैं तो अक्टूब पर WPI inflation यानि की ठोक महंगाईदर थी मार्च 2021 के बाद पहली बार ठोक महंगाईदर दस फीजदी से नीचे आई है ठोक महंगाईदर वह प्राइस है जो मिनिफैक्ट्रर्स या होल सेलर्स को पे करना होता है इसके लावा LIC के शेर सोमवार के शुरुवाती सत्र में BAC पर 9 परसेंट बढ़कर 682 रुपए प्रती शेर हो गई मैं मैं शेर्स लिस्ट होने के बाद से यह अब तक का सबसे बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला है LIC शेर्स में रेटिंग एजनसी मूडीज ने 2022 के लिए भारत की आर्थिक व्रिद्धी का अनुमान 7.7 परसें से घट पूत्री कर सकता है